आज जिन जिन countries के relation इंडिया के साथ better है अगर मैं बात कुरूँ अफगानिस्तान के relation better है अफगानिस्तान को भी इंडिया ने बुरी वक्तों से बाहर निकाल दिया मैं यहाँ पर pra geen यह तारीफ नहीं कर रहा जो facts and figures से वो बता रहा हूँ अगर मैं बात कुरूँ बंगलादेश के बंगलादेश आज हमसे अलग हुआ लेकिन इंडिया नो उसको स्पोर्ट किया जपान ने इंडिया को कहा कि आप बंगलादेश के साथ चेन बनाओ हम बनाने जा रहे हैं आज देखें कि अगर पाकिस्तान के रिलेशन अच्छे होते आज हम इमानदार होते तो क्या हमें वो नहीं बनाते इंडिया मदद ना करता हमारी आपने रिसेंट्ली भी न्यूस सुनी होगी कि इंडिया के 18 कंट्रियों में उनकी क्रंसी है वो एक्सेप्ट की जा रही है से ज्यादा वो हिंदू ज्यादा तरकी पर जा रहे हैं क्याओं कि मुसल्मान सबसे अच्छे हैं हमारे पास बढ़दात करते हैं हम कहते हैं हम सबसे अच्छे इमानदार भी हैं अज कंटे अंदर हिंडू自 Pack आप नाम गए इंडिया में एक साथ खुश दे। लेकिन आज लगता है कि आपको के हमारा डिसीजन सही तांड इंडिय में गाई बढ़ने की वजवाद सबसे पहले तो हमारे जो मुल्क के हलात हैं उस पर डिपेंड कर रहे हमारे डोलर के रेट पर हैं वारी जो स्टोक मार्किट है वो भी क्रेश कर चुकी है पोलिटिकली स्विच्वेशन पर बड़ा अफेक्ट कर रहे हमारे कंट्रीज पर यह है कि बंगलादेश को हम आने वाले टाइम के अंदर इंडिस्ट्री लाप बनाने जा रहे हैं वो भी थुरू अफ चैन ओफ इंडिया इंडिया की मदद के थुरू क्या कहना चाहेंगी अगर आज हमारे तलुकात अपने पडोसियों के साथ अच्छी होते तो क्या हम डिव करनसी हम से बहतर है डगा की करनसी हम से बहतर है हम पता नहीं कहां से कहां है हम यह देख रहे हैं यह मुल्क नहीं कर दिया वो कर दिया हम अपनी बस उसने आज यह फोज ने यह कर दिया इस पेमल नहीं यह कर दिया बस अपने यह गड़ों में लगे हुए हैं मुल्क के लि बाइर निकाल दिया मैं यहां पर प्रेस या तारीफ नहीं कर रहा हूं जो फ्यक्शन फीगर से वह बता रहा हूं अगर मैं बात कुरों बंगलादेश के बंगलादेश आज हम से अलग हुआ लेकिन इंडिया नोसको सपोर्ट किया दुनिया के पांच भी महिशत इंडिया है इस टाइम अगर बंगलादेश डिवेलपमेंट की तरफ जा रहा है तो इसमें इंडिया के कितना हाथ है क्या हम पूछना मैं यह चाह रहा हूं हमारे रिलेशन कब बैटर होंगी डेकर साथ आप ऐसा पाकिस्तानी क्या चाहते हैं रिलेशन बैटर करना चाहते हैं या नही देखें इंडिया एक बहुत बड़ी ग्लोबल मार्के्ट है क्योंकि उसकी अबादी बोहतनी ज़्यादा है आपके जो सबसे ज़ Child का पर है क्यूंकि चाइना के बाद अगर को सबसे ज़ादा अबादित कांट्री है तो वो इंडिया ही है अब इंडिया बन चुका है लेकिन कहने का मंसे दिए कि अगर इंडिया के साथ भी आपको तालुकात अपने अच्छे रखने पड़ेंगे हम साओं के साथ तालुकात रखने पड़ेंगे क्योंकि हमारे बोर्डर उनके साथ अच्छा है हमारी ट्रांस्पोर्टेशन उनके साथ होती है अगर हम उसके साथ अच्छे तालुकात रखेंगे, हर किसी कंट्री के साथ अच्छे रखेंगे तो हमारे बहुत से मसले हाल हो सकते हैं, हमारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट में काफी फर्क पड़ सकते हैं, जरूरी नहीं है कि हम उनसे इंपोर्ट ही करवा हैं, हमारी इंपोर् पर की आपके क्रहिते ही हैं महिंगते हैं में कुछ निया क्योंक्ब इन करने में मसला कुछ परचनल पर देखो हमारा past अगर आप सो साल पीछे चले जाएं तो आज हम सारे Indians थे अगर आप एक हजार साल पीछे चले जाएं हमारे दादा पादा सारे इंडान गुझ थे लेकिन आज लगता है हमारा decision यह हमारीrag हमारे decision श्रूत है मुझे तो लगता है की decident ठीक था में नमाज पढ़ने जाए तो कोई पता नहीं का उठा के ले जाते हैं उनके राम रूम करते हुए लेकिन मैं उनको कुछ तरह स्पोर्ट मैं आपको सिर्फ गोर्रमेंट सेक्टर में देखे तो यह होनी चीजें चीजें हमें कुछ ना चाहते हैं भी लोगों के साथ अपने आपको एक चीजे कले से ग्रोगों के बारे बात की है मैं अधर जो मैंने रिसेर्च की गया है कुछ पिछले कुछ टाइम के अंदर मैंने एक स्थेश्टन रखा था पॉड़कास का जो के यहां सर मैं वहां के लोगों के साथ कनेक करता था इंडियन के साथ गुफटुकू आज अकर चिनी कीमत आटे उसके अलावा टमाटर, आलू, प्यास की कीमत आप देखेंगे तो हम आपसके निस्वत जन्नत में रह रहें और दूसरी नमबर पर आपने बात की कि मजजदों पर नमाज पढ़ने नहीं दी जाती वो कहते हैं कि भाई आप इतने अजाद नहीं है जितने हम अपने मुलक में अजाद हैं, इंडिया के अंदर अजाद रहें के नमाज पर आप इस मजदों को छोड़ दे, आप सिक ब्रादरी को देख लें, वो यहां पर आते हैं, वो स्कून से अपने अबादत गापे आते हैं, यह अपने करतार पूरी में आते हैं, इतनी उनको अजादी वहां पर नहीं है, जितनी यहां पर है, आए दिन उनके भी बहुत से जगणे हैं, सिर्फ मुस्लिम कंट्री को छोड़ दे, उसको भी बाकी देख लें पाकिस्तान के अंदर पिछली दिनों के अंदर आपने ये नियूस सुनी थी, कि जहां पर पंजाब कोलिच के अंदर कुछ लोगों ने, कुछ मतलब के वो हौली बनी मना रहे थे, तेहार मना रहे थे, उन पर मतलब के चड़ दोड़े मुसलमान जो थे हमारे, हमारे भाई जों से भी, सुनी नियूस आपने, आज जिन मैंने सुनी हूई है, तो नेगटिविटी कहने का परपस यह है, मतलब की यहां औरorg अर्ट नेगटिविटी को हृँट करेंगे, अगर एक्स्रीमिस वहां पर भी होंगे, यहां पर नहीं होगा, यहां पर लोग डिनाय करना चाहूंगा, खोफ्ल के नमाज पढ़ते हैं। कुल के नमाज बढ़ते और रोड़ों के ओपर लोग और ट्राफिक को रोकर मुसल्मान को वहाँ पर नमाज बढ़ने की अजाज़त है आप यह देखिए बिल्कुल है लेकर इतनी नहीं है जितरा यहां पर मैं एक चीज़ बताना चाहूंगा मंदिर कितने थे यहां पर अज स्दी से पहले कितरे जाधा हिंदू थे हम जिसम हिंदू मुझे स्वाल पुच्टे हैं इंडियंस मुझे सवाल पुच्ते हैं कि बा कि किस पर्षंट हीजों थे अभी सिर्फ पांच पर पी नीए एक परसंट रह गें छोपिंगर ने आया आम जूति जो चप्पल वजू करने आ तो दोजार की ए यह नहीं हो दो घर से बहुत से हैं हर चीज़ पर मंगाई है यह दो चूति है ने पर शान एंदट इस में आपको बताना चाहूनगा यहां पर सर अफ़ूर्स अलब का इर्शाद है तुम मैंसे बहतर वो है जो अपने पडोसियों के लिए बहतर है आज आप बताईगा कि हमारे तलुकात कौन से हमारे पडोसी के साथ बहुत अच्छे है अफ़गानिस्तान के साथ है इंडिया के साथ है बंगला देश के साथ है चैना के साथ है अच्छे हमरानों की वगरा से बड़े बड़े जो अअज पता तो आपको के बंगला पनगला देश की एकोनोय में बहुत जादा मसμदूत है हम आज वो जब पाकिस्तान को इस किसम के हालाण में देखता होगा तो वो क्या महसूस करता होगा आज तो वह बहुत खुश हो देखें वह देदा हो बोगस्ट कर अपजू करने हमारे देखें जपान ने इंडिया को कहा कि आप भंगला देश के साथ चेन बनाओं हम भंगला देश को इंडिस्ट्रिल ले आप बनाने जा रहे हैं आज देखें कि अगर पाकिस्तान के रिलेशन अच्छे होते आज हम इमानदार होते तो क्या हमें वो नहीं बनाते इंडिया मदद ना करता है। वोड लेकर कभी गर में आये इने पूछने के क्या है क्या नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। इंडिया को पाच्वी बड़ी महिशत बना दिया। इंडिया करें हमारी सोच अगर वो कलमा पाड़ लेना तो वो जनती है। हम जैसे लोगों के हमने उदर रमजान खोल रोजा खोलें आप यकीन करें इतनी इनना इज़त की है हम लोगों की इतनी इज़त की है। यहां पर चीजे जब रोजा आता तो चीजे सस्ती हो जाता है। इनको चाहिए कि गरीबों का द्यार आके तोड़ा सस्ता कार दें। देखो 10 रुपेज़ 20 रुपेज़ सस्ता कार दें तो गरीब भी बचारा हुश हो जाए। लेकिन इदर आप देखें कुछ भी नहीं है। कुछ नहीं कारें लोग। आप बाहिर लोग सस्ती करते हैं चीजे जब हमारे रमजान आता है। इंडिया में चीजे सस्ती हो जाती है। एक बंदा मुझे दिखा रहा था कह रहा था रमजान से पहले ये निम्बू जो है लिम्बू हाना रमजान आया पांस जबर करती है। इसरह आप लोगों के अच्छी बाते हैं और बात वारों में याद रखना है। कैसे आप लोगों ने जाने पाकिस्तानी सीनियर सीडिजन्स की आवाज शुक्र अलग सर नाम आप सेजिन सीमा बास आपका नाम हाशीमा बास क्या करते हो मैं स्टडी करता हूँ कुछ ग्लास सिक्स समेस्टर में बी-एस मैनेजमेंट कर रहा हूँ तो सर बेसिकली बात करने का परपस यह है रिलेशन्स के ओपर बात करों का चल पहले तो ये बताएं कि एद आ रही है शोपिंग बगारा और गर के हलाद बगारा कैसे मैनेज कर रहे हो रहा हुँ गुजारा इस हलाद के ओपर देखते हुए जहां पर डॉलर असमान को चोरा पिट्रोल की केमते तीन सो पर जा रही है कैसे गुजारा हो रहा है अल्दा का शुकर है खलाद बहुत हराब है मुलक के स्यास्टान हमारे ने बहुत हराब की हो गया इनकी आपस की जंग है और कोई मसला नहीं पर रहा है यह और बाट करते मैं बात करूँ यहां पर एक बहुत बड़ा इनिशेटिव अभी recent की news अभी की news कि जपान ने इनॉसमेंट की है कि तुम मंगला देश को इंडिया की मदद से बनाएगा उसको एंडियस्ट्राइल अगर हमारे रिटेशन आज किसी भी कंट्री के साथ अच्छे होते तो क्या हमें भी इस तरह के प्रोजेक्ट भें होते कि आपने जैसे देखा कि पाकिस्तान चाइना ने इन्वेस्ट्मेंट की दिए सीपेक जो सीपेक वना है उसके बाद में लाजमी सी बात है उसके साथ में कंट्री जो नेबर कंट्रीज है वो भी इन्वेस्टमेंट करती हैं तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वज़ा से लाजमी मनलब के मुम्किन नहीं कि इस तरह होगा आज अगर बंगलादेश हमें इस situation में देखते हुए जहां पर वो develop हो रहा है जहां पर वो तरक्की आफ़ता बन रहा है वो हमें situation में देखते हुए क्या feel करता होगा क्या मैसूस करता होगा देखें, बंगलादेश पाकिस्तान का इसा ही था, ठीक है, पाकिस्तान से वो बंगलादेश में टका चलता है, तो उसकी वैल्यू यह होगी है, कि बंगलादेश का एक टका होगा, वो पाकिस्तानी के दोड़ पे बनेंगे, तक्रीमन तीन पे है, जो भी कहते हैं, तो मतलब क पाकिस्तान की टीन तक है कि भी नीड आगी वैल्यू हम कहते होते थे जब बंगलादेश हम से अलग हुआ तो वह तो टके के लोग हैं वह तो ठका ठका दो दिन नहीं चलेंगे लेकिन आज वो डिवेलब हो गें वह तो तीन ठका बन गया अब तो क्या ख्याल है यहां पर मैं पूछना ही चाह रहा हूँ कि अब बंगलादेश जैसे कंट्री भी इंडिया के सा रिलेशन अच्छे रखती है अगर वो भी तो कह सकती थी भाई तुमने यह किया तुमने वो कि हम तुम्हार से तलुगात अच्छी नहीं रखते लेकिन मुसल्मान पाकिस्तान से भी इनत नहीं करते इतनी जादा और सबसे जादा मसला जो है ना पॉलिटिकल निस्टेबिलिटी मैंने आपको पहले भी बताया उसकी वज़ा से पाकिस्तान जब जब से मतलब के तरकी की रहा पर जाने लगता है कुछ ना कुछ मसला आयता है आमने जैसे भी देखके में तरक की उस वकर किया जब हमें पैसे बाहिर से कोछ आये है हैं दाट کی सोरत पर जब किसी क्त मुलकों की ढंगिए उससे हमने पैसे लेकर त्रकी है अब मुझे तरकी बहुँज क्यों की देखें तरकी जो हुती है ना इकॉनोमिक गरूथ के वजा से हूती है अब हमारे पाकिस् आइक्स में वो जो पॉली टेशन होते हैं पश्वाइब कमें by रूमी होती और जो पाकिस्तान की असलखेमेट के लावा हड किसी के सार रिलेश्ण बनाना चाहिए पाकिस्तान को इक याड ज़िए लोगों ने जाने पाकिसानी बड़े लिखे रहाए।